क्योंकि यह राखी यह बंदन कुई मामूली बंदन नहीं है हिंदुस्तान भारतश वो एक अक़ेलह वाहिब फिल खै कि जहां रख्षणा बंदन मनाए जाता है यह त्योहal ना हिंदुओं का है ना मसल्मानों का है ना सिक्ख इसाईयों का है ये हर भारती का त्योहार है और भारती जहां जहां फेलेंगे वहां वहां ये त्योहार भी फेल रहा है जाए वो पाकिस्तान हो वहां भी बनाया जाता है अमेरिका है वो कोई भी जहां जहां हमारे पैर लखे गए वहां वहां राखी चली गए क्योंकर ये इतना खुब्सू प्रतेवार है कि जो एक बार इसको कर लेता है वो तभी भूल नहीं पाता है। और एक चीज़ में आपको बता हूं, हमारे सगे भाई भी होते हैं, ब्यर्ड रिलेशन वाले, और राखी बंदे भी होते हैं। लेकिन जो प्यार, जो महबत हमें अपने राखी भाई से होता है, वो सग्रभाई से नहीं होता है। जो जो राखी बंदे हैं, जिसने भी, वैसे भी में बंदने वाली बात नहीं जो दिल से है, अकेले किसी को बाना है अगर आपने, तो उसके लिए सोचिए आपकी फेलिम क्या होती है। किनके राखी हम भाई होता है, वो बाई च्वाई होता है। और जो ब्लड रिलेशन वाला भाई होता है, वो तो उपर वाले ने दे दिया, तो भाई तो माने गई। एक ही मा की वाला तो नहीं माने गई। तो कहां जाएंगे। मादा के जो ठीब कर देगी। तो वो धागा कच्छा धागा है। अब मैं अम्बानी के घर की राखी की बाद तो नहीं करूँगी कि वहां तो करोडों में बाते होती है। पर हम जैसे लोगों के हैं, धागा कच्छा होता है, हमोशा राखी का है। लेकिन जिब वह हाथ में बन जाता है, तो वह इतना स्ट्रॉंग हो जाता है कि बड़े सी पड़े तलवार की धाग उसको कात नहीं बाती है। क्यूंके राखी दिल में जाके बनती है, हाथ पर नहीं बनती है, दिल पर बनती है। और बानने वाला भी हाथ नहीं होता है, बलकर दिन होता है, एक दिल दूसर दिल को राखी बानता है, और वह कच्छा धादा जब बन जाता है कलाई पे तो वह पत्थर का हो जाता है, लोहे का हो जाता है, स्ट्रील का हो जाता है, फिर उसको कोई तोड दी सकता है, मेरी हमेश वहो उस राखी का मान रखते हैं, हमारी र रिफाज़त करते हैं। लेकिन मुझे सर्फ एक सवाम पूछना ऐ है .. क्या सिर्फ हमारी रकषा करना सिर्फ पौझियो का काम है ? पुलिस का काम नही है .. आप कहींगे कि पुलिस भीच में कहा से आ गई ? कि अलकाटा की इसने विखी को या भी जिए जिसके लिए प्लिस कुछ नहीं कर रही है, तमाशा लेक रही है, रेप तो बहुत होते हैं, हिंडस्तान में भी होते हैं, मुल्कों में हर जगे होते हैं, हर मुल्क में होते हैं, गंडी आदत हैं अगर होते हैं, लेकिन भयानक रे रेप नहीं होते हैं हर जगे अब तो एक नया चलंग चल गया है रेप करो ऐसे करो ऐसे करो कि जिससे ज़्यादा को भ्यानक चीज नहोगा और उसमें बहुत बड़ा हाथ मीडिया का है आप पुछे मीडिया के क्या है मीडिया तो उसकी से वेवर्ब कर रहे है इतना जादा प्रिफ नहीं तो नहाँ चालते हैं को दूसरे उट्रफों को भी अट्रेक्शन होता हैसमें का अच्छा ऐसे होता हैं ? चलो हम भी ट्राइ करेंगे सोचो जरा ॸचो जरा उस बच्ची का जिसको बिटिया का चूह और के नाम प्राबीदमें नहीं आ रहा है सिर बिटिय कि अच्छा ऐसे होता है, चलो हम भी ट्राइ करके देखेंगा, सोचो जरा, सोचो जरा उस बच्ची का, जिसको बिठिया का नाम दिया दिया, उसका नाम पब्लिक में नहीं आ रहा है, सिर्थ बिठिया आ रही है, कहल कटा की बिठिया, अब मैं कहते हूं कि क्यों, कह लड़क गल्टी लड़की के, यानि मरे भी वही, बर्बाद भी वही हो, और गल्टी भी उसी किता दिया, ना, यह मा, हमारा खुसूर है कि हमने अप्टी लड़कों को गलत तालीम भी है, हर मा को मैं कहोंगे, आवाज दूंगी मा को, तो मा उठो, अपने बेचों को समालो, अपने बाब को तो बेटा हो सकता है, मगर बगार मा के तो कोई बेचा नहीं होता, यह तो हो सकता है कि किसी को ना मालूम हो हमारा बाब को नहीं है, या यह को बेचा कि किसी को ना मालूम हो कि हमारा बेटा कहां कहां दुनिया में है, लेकिन मा तो ऐसी कोई दुनिया में नहीं होत मां से कि आज जो कुछ भी हुआ है, जो हो रहा है जो आगे भी होता रहेगा, खुदा के लिए अपनी बेटों को सभाल लो, कि वे बेटों को समाल लो दुम्या से में की सब कुछ मुट जाएगा, सोचो इसकी जगे अगर अगर अपनी बेटी होती तो हम क्या करते हैं, क्या सिर्फ बेटे रहते हैं आजा, नहीं कभी नहीं, बस मेरी अंतन गुजारश हैंगी है हर मां से, अपने बेटों को सभाल लो, बेटीयां अपना आप समझ जाएगी, तुम्हारी बहानिया राखी के गसम है उस राखी की लाज रख लो, और राखी तुमसे आवाज देके प जन्वाति लग उस वचन को निभालो